नमस्कार मेरे कलाकार बंधु, आप लोग का स्वागत है Royal Sangeet चैनल पर। मेरा नाम है विशाल और आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ rising star audition के बारे में। जी हाँ दोस्तों, rising star audition के बारे में बताने वाला हूँ और इसमें क्या फैक्ट्स है, क्या ये इसमें पॉपुलर है, ये बताने वाला हूँ। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और मेरे चैनल में नया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर भी कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए बिना कुछ देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हर एक शो में खासियत होता है, तो इस शो में क्या खासियत होता है? देखिए, राइजिंग स्टार में यही खासियत होता है कि उसमें आप लोग लाइव परफॉर्मेंस करते हैं। जी हाँ दोस्तों, लाइव परफॉर्मेंस के आगे क्या होता है, जैसे कि इंडियन आइडल में टीवी राउंड होता है, टीवी राउंड के आगे होता है बहुत सारा ऑडिशन लिया जाता है, ठीक है। जैसे कि ग्राउंड ऑडिशन में जाके लिया जाता है या फिर ऑनलाइन ऑडिशन लिया जाता है। इसी तरह से जो है राइजिंग स्टार में भी लिया जाता है। पहले सबको कांटेक्ट किया जाता है, कांटेक्ट के जरिए ऑडिशन लिया जाता है। उसके बाद आप धीरे धीरे राउंड पे जाते हैं, दूसरा राउंड, तीसरा राउंड, चौथा राउंड, पांचवा राउंड, इस तरह से जाते जाते आप लोग लाइव पे पहुंचते हैं। जी हाँ गाइज, लाइव पे परफॉर्म करते हैं और लाइव पे जब परफॉर्म करते हैं वहाँ पे आपका जो भी ट्रैवलिंग चार्ज होता है, जो कुछ भी होता है आपका फ्री होता है और वहाँ पे होटल खर्चा वगैरह सब कुछ फ्री होता है दोस्तों। इसलिए आप लोग को पॉकेट से कुछ भी आप लोग को खर्चा नहीं करना पड़ता है और इस शो के लिए आप लोग को कुछ भी पैसा देने का ज़रूरत नहीं होता है। बहुत कोई बोलते हैं कि भैया क्या इसमें पैसा लगते हैं, इंडियन आइडल हो चाहे ये इस तरह के जितने भी टीवी में दिखाए जाते हैं, टेलीकास्ट होते हैं, क्या इसमें पैसे लगते हैं? तो आप लोगों को मैं बता दूं कि नहीं, एक रुपया भी नहीं लगता है आप लोग को। जितना भी पैसा लगता है वो ऑडिशन में जाने में, ट्रैवलिंग चार्ज में लगता है, जो कि वो लगता है आप लोग जब ऑडिशन देने जाते हैं तब वो लगता है। और जब आप सिलेक्ट हो जाते हैं मुंबई राउंड के लिए, मुंबई ऑडिशन के लिए, तब आपका कुछ भी चार्जेस नहीं लगता है दोस्तों। और इसके बारे में चलिए मैं बता दूँ, जैसे कि एक दीवार रहता है, ठीक है, आपके सामने एक दीवार रहेगा, उसमें क्या होगा, जैसे कि आप दीवार के उस पार जजेस रहेंगे, वो उसको आप लोग देखने नहीं सकेंगे, ठीक है, आप देख नहीं पाएंगे वो लोग को। अगर आप बहुत कोई जानते हैं rising star audition के बारे में, और मैंने बहुत बार बताया भी है, बताया भी हूँ rising star audition के बारे में किस तरह से होता है किस तरह से नहीं, बहुत कोई को पता है और बहुत किसी को नहीं भी पता है, और जिसको पता है ये देखना बहुत ही ज़रूरी है। और एंड में बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँगा, इसलिए आप लोग वीडियो को देखिएगा दोस्तों। तो चलिए, जैसे कि यहाँ पे क्या होता है, एक दीवार रहता है, दीवार में इस पार आप लोग आप आप रहते हैं और उस पार क्या होता है, जजेस रहते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, आप सिंगिंग चालू हो जाता है, आपका सिंगिंग करते रहते हैं। उसके बाद सिंगिंग करते हुए क्या होता है, आप लोग का लाइव वोटिंग होता है, ठीक है। लाइव वोटिंग मतलब कौन करते हैं वोटिंग, जैसे कि आपको टीवी में जो देखते हैं, ठीक है, जो टीवी में देखते हैं वही मोबाइल से आप लोग को वोटिंग करते हैं। जब आपका वोट सिक्सटी पर, सिक्सटी परसेंट से अप हो जाता है, ठीक है, सिक्सटी परसेंट अप हो जाता है, तो आपका जो दीवार होता है वो खुल जाता है धीरे धीरे गाइस, ठीक है, धीरे धीरे खुलने लगता है और जो जजेस होते हैं वो भी आपको वोट देते हैं। तो इस तरह से होता है। तो गाइस जब दीवार खुलता है तो आपको जजेस जो होते हैं, शंकर महादेवन जी, इस तरह से जितने भी जजेस होते हैं वो आप लोग को देखने को मिलता है गाइस। और वहाँ पे परफॉर्म करना मतलब बहुत ही बड़ी बात होता है, वहाँ तक उस लेवल तक पहुँचना बहुत ही बड़ी बात होता है।
और आप लोग मेहनत करेंगे तो ज़रूर ही पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से होता है, इस तरह से इसका जो होता है ऑडिशन का खासियत है। तो इसके बारे में मैंने बात बात कर लिया। उसके बाद चलिए बताते हैं कि कितना सीज़न हुआ है इसका, तो क्योंकि ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कितना सीज़न हुआ है। लगभग थ्री सीज़न हुआ है, तीन सीज़न हुआ है गाइस, इसका तीन सीज़न हुआ है और इतने में ही ये इतना पॉपुलर रियलिटी शो बन गया है, टॉप टेन में इसको गिना जाता है। तो आप लोगों को पता ही होगा ये टॉप टेन में क्यों गिना जाता है, क्योंकि इतना जो पॉपुलर ही है, ठीक है, और इतना बेहतर बेहतर सिंगर निकाला है इसमें से, क्या ही बताएं। बहुत ही क्लासिकल बेस सिंगर यहाँ पे लिया जाता है गाइज। और आप लोगों को बता दूँ कि एज क्राइटेरिया कितना रहता है। बहुत कोई का किसी का क्वेश्चन रहता है कि एज क्राइटेरिया क्या होता है इसमें, तो एज क्राइटेरिया यही होता है लगभग 18 ईयर्स से एबव इसमें आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें कोई एज लिमिट दिया हुआ नहीं है। और इस ये जो चैनल में टेलीकास्ट होता है कलर्स टीवी में इसका टेलीकास्ट होता है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोग ऑडिशन किस तरह से चेक कर सकते हैं। आप लोग राइजिंग स्टार विकीपीडिया लिखेंगे तो उसमें जाएंगे, उसके बाद आप लोग को एक्सटर्नल लिंक मिलेगा, एक्सटर्नल लिंक में जाएंगे, उसके बाद वेबसाइट में जाएंगे, उसके बाद आप लोग को वेबसाइट मिल जाएगा, उसमें आप लोग को देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि ऑडिशन कब आ रहा है कब नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आप लोग चेक कर सकते हैं गाइज। और राइजिंग स्टार का ऑडिशन चलिए आया है कि नहीं आया है या फिर कब तक आएगा, चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ। जो कि जो जो भी एंड तक वीडियो देख रहे हैं उसके लिए बहुत ही वीडियो वीडियो फ़ायदेमंद होने वाली है। दोस्तों देखिए, बहुत दिनों से ये जो शो है rising star, the voice India audition, Dil है हिंदुस्तानी या फिर इंडिया रॉयल स्टार, बहुत दिनों से क्यों नहीं आ रहे हैं। लॉकडाउन में क्या हुआ गाइस, लॉकडाउन में बहुत किसी को इधर उधर कर दिया, जैसे कांटेक्ट था, इधर उधर कांटेक्ट था, शो का इस तरह बातचीत होता था, सब कुछ क्या हुआ एक पल के लिए चकनाचूर हो गया। और जिसका स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी था, स्ट्रॉन्ग टीम था, वही जो है शो को चला रहा है, रियलिटी शो को चला रहा है गाइस। जैसे कि इंडियन आइडल चला रहा है, जैसे कि सारेगामापा चला रहा है, ठीक है। इसी तरह से धीरे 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 टाइम लगेगा दोस्तों, जब भी आएगा मैं आप लोगों को तुरंत बताऊंगा, टाइम लगेगा, शो आएगा, शोज़ वगैरह बहुत शोज़ आने वाले हैं, इसलिए आप लोग प्रिपेयर करते रहिए, प्रिपेयर होते रहिए, सिंगिंग सीखते रहिए और आप पार्टिसिपेट करते रहिए दोस्तों। आपका भी टाइम आएगा, आपका भी बारी आएगा। जी हाँ गाइज, जैसे कि ऋषि सिंह, ऋषि सिंह एक नाम है इंडियन आइडल में जो अभी पार्टिसिपेट किए हैं, ठीक है। और उनका आप लोग देखिएगा कि उनका नाम इंटरनेट में कहीं भी नाम ऐसा नहीं है कि वो कहीं भी रियलिटी शो में है या फिर दिए थे। तो इस तरह से अभी तक इस इनके बारे में कुछ पता नहीं चला है। जी हाँ गाइज, तो ये देखा जाए तो इनको ये एक नया कंटेस्टेंट है, तो इस तरह से आपका भी मौका मिल सकता है, आपको भी मौका मिल सकता है। ऐसा बात नहीं है कि रियलिटी शोज़ में मौका नहीं मिलता है, जो पहले सिंगर्स लोगों को ही लिया जाता है, ऐसा बात नहीं है।
आपका भी मौका आ सकता है अगर आप मेहनत करते हैं, उस लेवल का मेहनत करते हैं, अगर जजेस को पसंद आता है तो आपको हंड्रेड परसेंट लेगा। तो इसलिए आप लोग को इस तरह से मेहनत करता है और करना चाहिए। और राइजिंग स्टार का ऑडिशन जब भी आएगा या फिर हिंदुस्तानी जितना भी ऑडिशन होता है जब भी आएगा मैं तुरंत अपडेट दूंगा, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह के वीडियोस देखते रहिए गाइस। आज के वीडियो आप लोग को कैसा लगा कमेंट पर ज़रूर बताइएगा। और आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में।